Hello and welcome viewers and students. Today we are going to analyze paper 024861 of our series. हमारे प्रश्न पत्रों की श्रृंखला में आज हम करने जा रहे हैं प्रश्न पत्र संख्या 61 का विश्लेषण। पेपर इकसठ सिक्सटी वन आपकी स्क्रीन्स पर। पहला सवाल, सवाल संख्या 76। अब हमारा निर्देश है identify the segment in the sentence which contains a grammatical error. नीचे दिए गए वाक्य में पहचानिए उस हिस्से को जिसमें ग्रामेटिकल एरर हो। I looked him at the eye and told him all I knew. I looked him at the eye नहीं होगा, I looked him in the eye. किसी की ओर सीधे देखना, उसकी आंखों में अक्सर जब आप कोई ईमानदारी से बात कहना चाहते हैं, कोई कथन करना चाहते हैं, सीधे किसी की आंखों में देखना। I looked him in the eye and told him all I knew. मैंने उसकी आंखों में सीधे देखा और उसे बता दिया जो भी मुझे पता था। ऑल I knew, जो भी मुझे पता था। एरर किस खंड में? एरर बी खंड में है, एट दी आई नहीं, इन दी आई होना चाहिए था। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, सवाल संख्या 77 आपकी स्क्रीन्स पर। रीअरेंजमेंट ऑफ सेंटेंसेस का एक प्रश्न है। चार खंड हैं जिन्हें रैंडमली या बेतरतीब तरीके से ऊपर नीचे लिख दिया गया है, उन्हें सही क्रम में जमाना है। विधि आप जानते हैं, पहले जैसे दिया है वैसा पढ़ लें फिर हल करें। He took great care of his subjects. शब्द सब्जेक्ट्स का अर्थ है प्रजा। And made sure they lived in happiness, और सुनिश्चित करता था इस बात को कि वे खुश रहें, प्रसन्न रहें। यहां ही प्रोनाउन है, किसी न किसी नाउन के लिए आया होगा, तो एक खंड से पहले वो खंड होना चाहिए जिसमें कोई नाउन हो, जिसके विषय में ये प्रोनाउन है। Sometimes he himself went amongst the people in disguise. Disguise का अर्थ है वेश बदलकर या छद्म वेश में। To see and learn about their actual state, उनकी वास्तविक स्थिति देखने और उसके बारे में समझने के लिए ही सेंट स्पाइस। स्पाइस का अर्थ है गुप्तचर या जासूस। इनटू द किंगडम, किंगडम है राज्य, to report to him about the condition of his people, ताकि वो लोगों की परिस्थिति, हालात के बारे में उसे बता सकें। A just and loving king, शब्द जस्ट का अर्थ है न्यायप्रिय, इसी से बना है justice. A just and loving king once ruled over a large kingdom. इतना पढ़ने पर हमें खासा अच्छा अनुमान हो चला है किसी एक राज्य के राजा के बारे में बात है और वो राजा बहुत ही न्यायप्रिय और प्रजाप्रिय था। इतना पढ़ने पर एक चीज तो स्पष्ट है कि इसमें सेगमेंट डी ही इंट्रोडक्टरी सेगमेंट है, पहला खंड होना चाहिए डी। इसके अतिरिक्त हमारे पास लिंक है डी ए और ए सी। इस क्रम में पढ़िए। A just and loving king once ruled over a large kingdom. हमारे पास नाउन आ गई है किंग। एक न्यायप्रिय और प्रजा से प्रेम करने वाला एक शासक किसी किंगडम पर, किसी राज्य पर हुकूमत करता था, शासन करता था।
अगर वो प्रजा का प्रिय शासक था, प्रजा का पालन करने में उसे सुख मिलता था, तो he took great care of his subjects. वो अपनी प्रजा का बहुत देखभाल प्रजा की करता था and made sure they lived in happiness. प्रजा की देखभाल करता था बहुत अच्छे से और सुनिश्चित करता था कि वे प्रसन्न रहें, खुश रहें। उसके उपरांत सी, इस बात को करने के लिए ही सेंट स्पाइस, वो गुप्तचर भेजता था into the kingdom to report to him about the condition of his people. वो गुप्तचर भेजता था अपनी किंगडम में, अपने राज्य में, ताकि वो उसे बता सकें कि उसकी प्रजा की परिस्थिति, हालात कैसे हैं। डी के बाद ए, ए के बाद सी, अब सिर्फ एक ही खंड बचता है B. Sometimes he himself went amongst the people. अब दूसरा काम, समटाइम्स कभी कभार वो स्वयं भी लोगों के बीच जाता था, अमंगस्ट है बीच में, लोगों के बीच जाता था, इन डिस्गाइज वेश बदलकर छद्म वेश में, and learn about their actual state, और उनकी वास्तविक परिस्थिति के बारे में जानना चाहता था। वो कौन सा ऑप्शन है जिसमें डी के बाद ए हो, ए के बाद सी और अंत में बी? ऐसा विकल्प है सिर्फ तीसरा सी, यही आपका उत्तर होगा। आगे बढ़ते हुए अगला सवाल, सवाल संख्या 78 आपकी स्क्रीन पर फिर से हमें एक वाक्य मिला है जिसमें ग्रामेटिकल एरर को पहचानना है। जिस हिस्से में, जिस सेगमेंट में ग्रामेटिकल एरर होगी वही आपका जवाब होगा। I can explain you the reason for the delay in executing the order. Executing का अर्थ है निष्पादन करना, किसी काम को कैरी आउट करना, निष्पादन करना उसका। I can explain you नहीं, I can explain to you. I can explain you नहीं होता, एक्सप्लेन के बाद प्रेपोजिशन टू चाहिए और फिर नाउन या प्रोनाउन होनी चाहिए। I can explain to you the reason for the delay, मैं तुम्हें समझा सकता हूं, तुम्हें स्पष्टीकरण दे सकता हूं कि देरी क्यों हुई ऑर्डर के निष्पादन में। किस खंड में एरर है? एरर है यहां पर, I can explain you नहीं, एक्सप्लेन टू you. उपलब्ध विकल्पों में आंसर होना चाहिए B. I can explain to you the reason for the delay in executing the order. Answer हुआ बी। आगे बढ़ते हुए अगला सवाल, सवाल संख्या 79 आपकी स्क्रीन पर एक बार फिर से रीअरेंजमेंट ऑफ सेंटेंसेस का प्रश्न है, चार खंड है। करने की विधि आप हमेशा से जानते हैं, जैसे दिया है वैसे पढ़ें फिर हल करें। Combining vitamins A, C and D3 with zinc and probiotics. Probiotics वे खाद्य पदार्थ हैं अथवा वे सप्लीमेंट्स हैं जिनके माध्यम से हम हमारे गट में, डाइजेस्टिव सिस्टम में उपयोगी बैक्टीरिया की संख्या बढ़ा सकते हैं। दही भी सामान्यतः एक प्रोबायोटिक फूड माना जाता है। Gives a good flu fighting remedy. Flu का अर्थ है जुकाम बुखार का रोग, इन्फ्लुएंजा संक्षेप में फ्लू, फाइटिंग रेमेडी, रेमेडी शब्द का अर्थ है कोई उपचार, इलाज या औषधि।
Vitamin C plays a vital role, vital का अर्थ है बहुत महत्वपूर्ण, रोल इन मेंटेनिंग, बनाए रखने के लिए द बॉडीज नेचुरल डिफेंस, शरीर के प्राकृतिक सुरक्षा या स्वाभाविक सुरक्षा को बनाए रखने में विटामिन सी का बहुत महत्वपूर्ण रोल है, भूमिका है। It also supports a healthy immune system. Immune system का अर्थ है प्रतिरोधी तंत्र। यह शरीर के स्वस्थ प्रतिरोधी तंत्र को मजबूत बनाए रखने में सहायता करता है। इट यहाँ पर निस्संदेह प्रोनाउन है विटामिन सी का। People with low vitamin C are at much greater risk of getting infections. Infections का अर्थ है संक्रमण। जिन लोगों के शरीर में विटामिन सी की कमी होती है वे अधिक जोखिम पर होते हैं इन्फेक्शंस पाने के, अर्थात उन्हें इन्फेक्शन लगने का जोखिम काफ़ी अधिक रहता है। इतना पढ़ने पर हम समझ गए हैं इसकी शुरुआत खंड बी से होनी चाहिए क्योंकि बी इंट्रोडक्टरी खंड है। इसमें जो महत्वपूर्ण लिंक है वे है बी, सी एवं डी ए। बी से शुरुआत होती है, विटामिन सी का परिचय है वहां पर। Vitamin C plays a vital role in maintaining the body's natural defence. शरीर के प्राकृतिक और स्वाभाविक सुरक्षा को बनाए रखने में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, वाइटल है, अति महत्वपूर्ण। उसके उपरांत सी, इट, इट यहाँ पर प्रोनाउन है विटामिन सी का। Also supports a healthy immune system, एक मजबूत स्वस्थ प्रतिरोधी तंत्र को बनाए रखने में सहायता करता है। उसके उपरांत D, people with vitamin with low vitamin C are at a much greater risk of getting और कॉन्ट्रैक्टिंग इन्फेक्शंस। जिन लोगों के शरीर में विटामिन सी की कमी होती है उन्हें इन्फेक्शंस लगने का, संक्रमण लगने का, आ, जोखिम अधिक रहता है। और अंत में ए होगा, आप इसे ठीक करना चाहते हैं तो combining vitamin A, C and D three with zinc and probiotics gives a good flu fighting remedy. इससे बहुत अच्छा उपचार हो जाता है यदि आप vitamin A, C, D three और जिंक तथा प्रोबायोटिक्स मिलाकर उपचार के रूप में दें, दवाई के रूप में दें। कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें बी के उपरांत सी हो और फिर डी के उपरांत अंत में ए हो? आंसर होना चाहिए मात्र ऑप्शन बी, यही आपका आंसर है। आगे बढ़ते हुए अगला सवाल, सवाल संख्या आ, 80 हमारे पास है cloze test fill in the blanks का एक सेट। करने की सही विधि आप पहले से जानते हैं। पैसेज को जैसे दिया है वैसे पढ़ें, समय कम हो तो आधा पढ़ें, उसके बाद हल करें और हमेशा ब्लैंक के आगे तक पढ़ें। One day William stumbled upon a novel in a dash book shop, a Perry Mason written by Erle Stanley Gardner. He dashed the book simply because the title of the book cover looked dash. इतना पढ़ने पर हमें ठीक-ठाक अनुमान हो चला है कि किसी विलियम नाम के व्यक्ति को कहीं कोई उपन्यास मिला और आगे बात होगी उस उपन्यास या उपन्यास के लेखक के विषय में। अब हल करते हैं। One day William stumbled upon, stumble on या स्टम्बल अपॉन का अर्थ है संयोग से कोई चीज मिल जाना।
अ नॉवल उपन्यास, in a dash book shop, in a local book shop. एक स्थानीय बुक शॉप में एक दिन संयोग से विलियम को एक नॉवल मिला। अन्य ऑप्शंस अवश्य देखा करें। लोकेशन का अर्थ है स्थिति, लोकलाइज का अर्थ है किसी क्षेत्र विशेष में सीमित रखना। अगर कोई क्राइसिस या समस्या लोकलाइज्ड है तो उस क्षेत्र विशेष में रिस्ट्रिक्टेड है, सीमित है। ऑप्शन डी लोकल्स का अर्थ है स्थानीय लोग। हमारा आंसर लोकल होगा, स्थानीय, ना कि स्थानीय लोग। आगे बढ़ते हुए, in a local book shop a Perry Mason book written by Erle Stanley Gardner. Erle Stanley Gardner अमेरिकी लेखक थे। उन्होंने एक किताबों की श्रृंखला लिखी जिसमें एक काल्पनिक डिफेंस लॉयर था जो कि बड़े जटिल केसेस को हल करता था। उसका नाम था पेरी मेसन। बाद में इसके ऊपर एक टेलीविजन सीरीज भी बनी। पेरी मेसन सीरीज में बयासी किताबें हैं और चार short stories. A Perry Mason book written by Erle Stanley Gardner, Erle Stanley Gardner द्वारा लिखी हुई पेरी मेसन सीरीज की किताब। He dash the book simply because he picked up, उसने उठा लिया उस किताब को because the title of the book cover looked dash. अन्य ऑप्शंस पहले देख लेते हैं। He picked up the book, अन्य ऑप्शंस देखें। पिकिंग का अर्थ है चुनना, जबकि पिक्ड अप का अर्थ है उठाना। पिक ऑन एक इंटरेस्टिंग फ्रेजल वर्ब है, इसका अर्थ है किसी व्यक्ति को बुरी तरह से ट्रीट करना, दुर्व्यवहार करना, उसके साथ अन्यायपूर्ण व्यवहार करना। किसी व्यक्ति को चुन लेना और उसके साथ आप टारगेट करके उससे गलत व्यवहार करें तो you are picking on him. Pick at का अर्थ है थोड़ी थोड़ी मात्रा में भोजन खाना, हिंदी में कहेंगे जैसे कि चुगना, भोजन चुग रहे हैं तो you are picking at the food. Answer होगा पिक्ड अप। आगे बढ़ते हुए, He picked up the book simply because the title of the book cover looked dash. Answer होगा looked attractive, क्योंकि बुक कवर का जो बुक का जो the title of the book cover जो था, बुक कवर का टाइटल उसे बहुत ही अट्रैक्टिव लगा, आकर्षक लगा। अन्य ऑप्शंस अवश्य देखिए। अट्रैक्शन आकर्षण है, अट्रैक्ट है आकर्षित करना या आकृष्ट करना, अट्रैक्टेड उसी की सेकंड फॉर्म है। हमें यहाँ एक एडजेक्टिव चाहिए, अट्रैक्टिव होगा, अट्रैक्ट या अट्रैक्टेड या अट्रैक्शन नहीं। Because the title of the book cover, क्योंकि बुक कवर का जो टाइटल था, जो शीर्षक था, वो उसे बहुत आकर्षक लगा, अट्रैक्टिव लगा। आगे बढ़ते हुए, although it was an unabridged book, unabridged का अर्थ है पूर्ण। अगर कोई किताब अब्रिज्ड फॉर्म में है तो संक्षिप्त रूप में है, अगर वो अनअब्रिज्ड फॉर्म में है तो पूरी है, कंप्लीट है। In an unabridged, it was an unabridged book, पूरी किताब थी, संक्षेपित रूप नहीं था, पूर्ण किताब थी।
William was able to dash it, was able to read it. उस पूरी कंप्लीट किताब को वो पढ़ पाया। आंसर होगा to read, able to read it. अन्य ऑप्शंस देखें, रीड पढ़ना है, टू रीडिंग और रीडिंग नहीं हो सकते। वॉज एबल के साथ हमें यहाँ इन्फिनेटिव चाहिए, टू के साथ फर्स्ट फॉर्म टू रीड होगा। Was able to read it with sufficient comprehension. Comprehension का अर्थ है समझ। यद्यपि वो किताब पूर्ण किताब थी, संक्षिप्त रूप नहीं था किताब का, पूरी मोटी किताब रही होगी, फिर भी विलियम उसे पढ़ पाया विथ सफिशिएंट कॉम्प्रिहेंशन। सफिशिएंट है पर्याप्त और कॉम्प्रिहेंशन का अर्थ है समझ, वो अच्छे से समझ के उसे पढ़ पाया। आगे बढ़ते हुए दिस वाज पार्टली बिकॉज, और ऐसा आंशिक रूप से इसलिए था बिकॉज द नॉवल कंटेन्ड, क्योंकि जो उपन्यास था कंटेन्ड डायलॉग्स। डायलॉग्स का अर्थ है संवाद, क्योंकि उस नॉवल में संवाद थे written in simple conversational language. उसमें जो संवाद थे वो लिखे हुए थे बिल्कुल सीधी साधी बातचीत वाली भाषा में। कॉन्वर्सेशनल है बातचीत वाली, आम बातचीत की भाषा, लैंग्वेज भाषा है। अन्य ऑप्शंस अवश्य देखें। प्रोलोग का अर्थ है प्रस्तावना। प्रस्तावना इसके लिए एक पर्यायवाची है प्रेफस। इस शब्द का उच्चारण प्रीफेस नहीं है, प्रेफस है। प्रेफस या प्रोलोग का अर्थ है प्रस्तावना। एपिलोग का अर्थ है उपसंहार। किसी लेख या निबंध के अंत पर जो कंक्लूजन के रूप में पैराग्राफ लिखा जाता है, हिंदी में उपसंहार और अंग्रेजी में एपिलोग कहलाता है। आखिरी ऑप्शन सी मोनोलॉग का अर्थ है एकालाप। मोनोलॉग होता है जब एक ही व्यक्ति बोल रहा हो, अन्य कोई उससे बातचीत नहीं कर रहा हो, तो एक ही व्यक्ति बोले या एकालाप हो तो वो है मोनोलॉग। हमारा आंसर यद्यपि होगा डायलॉग, संवाद। आगे बढ़ते हुए सवाल संख्या पिचासी आपकी स्क्रीन पर अब फिल इन द ब्लैंक का प्रश्न है। सवाल पढ़ते हैं, both his performance and the entire production were dash by critics. उसकी परफॉर्मेंस और पूरा का पूरा प्रोडक्शन जो निर्माण था were dash by critics. Critics का अर्थ है आलोचक। हमारा आंसर होगा ड्रब्ड। ड्रब समबडी का अर्थ है बहुत तीखी आलोचना करना। वैसे तो ड्रब का अर्थ है किसी को मारना अथवा हिट करना, किंतु यहां पर अर्थ है तीखी आलोचना करना। उसकी परफॉर्मेंस की जो उसने काम किया तथा पूरा जो प्रोडक्शन था, निर्माण था, उसकी बड़ी तीखी आलोचना की आलोचकों ने, ड्रब किया, तीव्र आलोचना की। अन्य ऑप्शंस देखें, फेल नाकाम होना है, लूज का अर्थ है खोना और एड का अर्थ है सहायता करना। हमारा आंसर डी ही होगा। आगे बढ़ते हुए अगला सवाल, सवाल संख्या छियासी आपकी स्क्रीन पर। अब निर्देश है, दिए गए वाक्य को पैसिव वॉइस में बदलें। वाक्य है how much do you pay as insurance premium. ऐसे वाक्यों में सबसे ज्यादा आवश्यक होता है कि हम टेंस पहचाने। वाक्य है how much do you pay, simple present tense का वाक्य, पैसिव में रचना होगी इज एम आर जैसी भी आवश्यकता हो के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म या पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म। हमारी पैसिव रचना होनी चाहिए how much is paid by you as insurance premium. उपलब्ध विकल्पों में सिर्फ डी ही आंसर हो सकता है, how much is paid by you as insurance premium.
कुछ लोगों को हो सकता है ए भी आकर्षक ऑप्शन लगा हो, किंतु बीइंग होने से वो गलत है। इज एम आर के साथ बीइंग तब होता जब एक्टिव का वाक्य प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में होता। आंसर डी ही होगा, बी और सी बिल्कुल भी आकर्षक ऑप्शन नहीं है। How much is paid by you as insurance premium. आगे बढ़ते हुए सवाल संख्या सत्यासी आपकी स्क्रीन पर वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का प्रश्न है। पढ़ते हैं, a person who listens to someone's private conversation without them knowing और विदाउट their knowing. ऐसा व्यक्ति जो लोगों की निजी बातचीत को सुनता है उनके बिना जाने, उन लोगों को बिना पता चले। हमारा आंसर होगा ईव्स ड्रॉपर। ईव्स ड्रॉपर का अर्थ है दूसरों की बात चुपचाप या चुपके से सुनने वाला, बातों पर कान धरने वाला। अन्य ऑप्शंस अवश्य देखें। इन्फिल्ट्रेटर का अर्थ है घुसपैठिया, स्पाई का अर्थ है जासूस या गुप्तचर। सीक्रेट एजेंट भी स्पाई ही है, अक्सर किसी देश विशेष का। जैसा कि जेम्स बॉन्ड की फिल्मों में कहा जाता है, वे एम आई सिक्स के सीक्रेट एजेंट हैं। सीक्रेट एजेंट भी एक जासूस या गुप्तचर ही है। हमारा आंसर होगा ईव्स ड्रॉपर, बातों को चुपचाप सुनने वाला, लोगों की बातों पर कान लगाने वाला। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, सवाल संख्या अट्ठासी आपकी स्क्रीन्स पर। निर्देश है, select the most appropriate option to improve the underlined segment in the given sentence. नीचे दिए गए वाक्य में एक रेखांकित खंड है, हमें इसे सब्स्टिट्यूट करना है सही ऑप्शन से। पढ़ते हैं, ब्रायन रिमेन्ड साइलेंट। ब्रायन चुप रहा during the board meeting, board की मीटिंग में, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग में। दो सुभाष वाज अनअवेयर, हालांकि सुभाष को पता नहीं था, अनअवेयर है अनभिज्ञ अनजान, that he had an ace up his shirt. असली मुहावरा, असली इडियम है have an ace up your sleeve. Have an ace up your sleeve का अर्थ है कोई गुप्त जानकारी या फिर गुप्त लाभ होना जिसका लोगों को अभी पता नहीं है और आप सही समय पर उसका प्रयोग करेंगे। आंसर होगा he had an ace up his sleeve. Option B सही आंसर है, अन्य कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। एस अप हिज फॉर्चून अथवा हिज हेड नहीं हो सकता। आंसर होगा बी, उसके पास एक गुप्त फायदा था, लाभ था या गुप्त जानकारी आदि थी जिसका वो लाभ उठा सकता था। आगे बढ़ते हुए अगला सवाल, सवाल संख्या नवासी, एक बार फिर से सेंटेंस इंप्रूवमेंट का वाक्य पढ़ते हैं। Chillies have a strong spicy taste that tingle your taste buds. Chilli का अर्थ है मिर्च, तो चिलीज है मिर्चियां, मिर्चियों का बड़ा तेज तीखा स्वाद होता है, स्पाइसी है तीखा मसालेदार। दैट टिंगल, टिंगल का अर्थ है चुभन या सनसनी सी उत्पन्न करना, इसके लिए एक पर्यायवाची हो सकता है प्रिकल। दैट टिंगल जो चुभन या सनसनी पैदा करती हैं, कहाँ? Your taste buds. Taste buds का अर्थ है स्वाद कलिकाएं, मानव जीभ या जिह्वा पर टेस्ट बड्स होती हैं जिससे उसे किसी चीज़ के स्वाद का पता चलता है। एरर का पता लगाते हैं। यहाँ दैट एक रिलेटिव प्रोनाउन है जो परिभाषित कर रहा है इसके एंटेसिडेंट टेस्ट को।
टेस्ट इसका एंटेसिडेंट या पूर्वगामी शब्द है और दैट के उपरांत वर्ब और प्रोनाउन टेस्ट के मुताबिक होना चाहिए। टेस्ट सिंगुलर है, टिंगल नहीं, टिंगल्स होना चाहिए। That tingles your taste buds, जो सनसनी या चुभन सी उत्पन्न करती हैं आपके स्वाद कलिकाओं पर। हमारा आंसर कौन सा ऑप्शन होगा? निसंदेह option C, spicy taste that tingles your taste buds. अन्य कोई ऑप्शन सही नहीं है। आगे बढ़ते हुए सवाल संख्या 90 आपकी स्क्रीन पर। अब डायरेक्ट स्पीच के वाक्य को इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है। वाक्य है Suman said to Meeta quote I been invited to the show but I will not be able to go unquote. ऐसे वाक्यों में सबसे पहले रिपोर्टिंग वर्ब देखा करें। Reporting verb said past tense में है, जिसका अर्थ है डायरेक्ट स्पीच के टेंस को इनडायरेक्ट स्पीच में बदला जाएगा। सेड के बाद ऑब्जेक्ट है मीता, तो सेड बदलेगा टोल्ड में। आई बीन इनवाइटेड, इस टेंस को पहचानिए, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है पैसिव वॉइस में। हैव बीन को बदला जाएगा हैड बीन में। To the show but I will not नहीं होगा, she would not, will बदलेगा वुड में क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है। हमारा इनडायरेक्ट स्पीच में वाक्य होना चाहिए Suman told Meeta that she have been नहीं, had been invited to the show but she will not नहीं, would not be able to go. Answer होगा ऑप्शन तीसरा C, Suman told Meeta that she had been invited to the show but she would not be able to go. कुछ लोगों को हो सकता है ऑप्शन बी दूसरा ऑप्शन आकर्षक लगे, पर वहां एरर है, हैड इनवाइटेड नहीं हैड बीन इनवाइटेड होना चाहिए था। विल भी गलत है, वुड में से नहीं बदला गया, ऑप्शन सी ही सही होगा। ए और डी भी बिल्कुल आकर्षक ऑप्शन नहीं है, आंसर सी है। आगे बढ़ते हुए सवाल संख्या इक्यानवे आपकी स्क्रीन पर अब फिल इन द ब्लैंक का प्रश्न है, पढ़ते हैं इसे। Every day I visit the park for the morning walk but today I dash my old childhood friend. हर रोज मैं सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए पार्क में जाता हूं, पर आज मेरा बचपन का दोस्त। फिल इन द ब्लैंक करें, आंसर होना चाहिए ran into. Phrasal verb run into या बम्प इनटू का अर्थ है संयोग से किसी से मिल जाना। तो आई रन इनटू का पास्ट टेंस होगा रैन इनटू, आज संयोग से मैं मिला अपने बचपन के दोस्त से। अन्य ऑप्शंस हमेशा देखा करें। रन आफ्टर है किसी लक्ष्य आदि के पीछे दौड़ना, जैसे अगर कोई व्यक्ति आ, कर रहा है इज रनिंग आफ्टर मनी, तो इसका मतलब दौलत के पीछे दौड़ रहा है, उसका लक्ष्य मानकर उसे पीछा कर रहा है उस चीज का। रन आफ्टर का पास्ट टेंस होगा रन आफ्टर। रन ओवर का अर्थ है कुचलना, कोई गाड़ी किसी व्यक्ति को टक्कर मार के उसके ऊपर से गुजर जाए तो उसे रन ओवर कर गई, पास्ट टेंस होगा रैन ओवर। रन टुवर्ड्स है किसी दिशा में या किसी और भागना, तो उसका पास्ट टेंस होगा रैन टुवर्ड्स। हमारा आंसर अलबत्ता रैन इनटू रहेगा, जिसका अर्थ है मैं संयोग से मिला, रन इनटू का पास्ट टेंस। आगे बढ़ते हुए सवाल संख्या बानवे आपकी स्क्रीन पर अब फिल इन द ब्लैंक का प्रश्न है। एक बार फिर, everything happened so quickly dash she felt dazed. Dazed का अर्थ है पूरी तरह गड़बड़ाया हुआ या फिर पूरी तरह अचंभित या हैरत में। जब आप ना समझ पाए क्या करें, इस तरह आप अगर इस स्थिति में तो आप डेज्ड हैं।
Everything happen so quickly that, इतना ज्यादा कि, सो that का अर्थ है किसी चीज की तीव्रता बताने की बात की जा रही है। इतना तेजी से हुआ कि वो पूरी तरह गड़बड़ा गई, कंफ्यूज्ड हो गई, नहीं समझ पाई क्या करूं। आप इस तरह पूरी तरह कंफ्यूज हो जाएं, गड़बड़ा जाएं, हैरत में आ जाएं, तो डेज्ड है, सो that होगा। अन्य कोई ऑप्शन सो सिंस या सो देन या देन नहीं हो सकता। हमारा आंसर होगा सी। आगे बढ़ते हुए अगला सवाल, सवाल संख्या तिरानवे, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का प्रश्न है। एक बार फिर से पढ़ते हैं। The state of being unable to breathe, breathe का अर्थ है श्वास लेना, एक ऐसी स्थिति जिसमें आप श्वास लेने में असमर्थ हो, which causes somebody to die, जिससे कोई व्यक्ति या तो मर जाए अथवा बिकम अनकॉन्शियस, अनकॉन्शियस का अर्थ है, आ, बेहोश, बेहोश हो जाए। आंसर होगा एस्फिक्सिया। एस्फिक्सिया का अर्थ है दम घुटने की स्थिति। अन्य ऑप्शंस अवश्य देखें। एनोरेक्सिया एक ईटिंग डिसऑर्डर है, एक ऐसी स्थिति जिसमें कोई व्यक्ति इस डर से कि वो मोटा हो जाएगा भोजन के प्रति अरुचि विकसित कर लेता है, बहुत कम खाना खाने लगता है और उससे उसका शरीर और भी अधिक कमज़ोर हो जाता है, शरीर बहुत कमज़ोर हो जाता है। कम खाना खाने की एक स्थिति जिसमें व्यक्ति कम खाना खा खा कर बहुत कमज़ोर होता जा रहा है। डिसलेक्सिया एक लर्निंग डिसऑर्डर है जिसमें कोई व्यक्ति शब्दों आदि को पढ़ और समझ ठीक से नहीं पाता। अगर कोई बच्चा डिसलेक्सिया से प्रभावित है तो वह अक्सर, अ, वर्णों और शब्दों के अंतर नहीं समझ पाता, उनके उच्चारण और उनकी स्पेलिंग्स को आपस में नहीं जोड़ पाता, लर्निंग डिसऑर्डर का शिकार रहता है। पायरेक्सिया का अर्थ है तेज बुखार की स्थिति, तेज बुखार को पायरेक्सिया कहते हैं। हमारा आंसर सी रहेगा। आगे बढ़ते हुए सवाल संख्या चौरानवे आपकी स्क्रीन पर। अब हमारा निर्देश है सिनोनिम पता लगाइए प्रश्न शब्द का। शब्द है कॉन्डिसेंडिंग, शब्द कॉन्डिसेंडिंग बना है वर्ब कॉन्डिसेंड से। कॉन्डिसेंड का अर्थ है इस तरह का व्यवहार करना जिसमें आप अपने आप को श्रेष्ठ मानते हैं और दूसरों को अपने से कमतर मानते हुए व्यवहार करते हैं। ऐसे व्यवहार करते हैं कि वो व्यक्ति आपसे बहुत नीचे है, आपकी कृपा में आया हुआ सा है। कॉन्डिसेंड से एडजेक्टिव बनता है कॉन्डिसेंडिंग, श्रेष्ठता का सा व्यवहार करने वाला, ऐसा व्यवहार करने वाला जिसमें आप अपने आप को श्रेष्ठ दिखाते हैं, बढ़ा बढ़कर दिखाते हैं, बड़ा दिखाते हैं और दूसरे व्यक्ति को अपने से कमतर आंकते हुए व्यवहार करते हैं। शब्द कॉन्डिसेंडिंग के लिए सिनोनिम हो सकता है पेट्रोनाइजिंग और एक अन्य सिनोनिम हो सकता है सुपरसीलियस। उपलब्ध विकल्पों में हमारा आंसर होगा ऑप्शन सी सुपीरियर। तो अगर आपका एटीट्यूड सुपीरियर, कॉन्डिसेंडिंग या पेट्रोनाइजिंग एटीट्यूड वाला है तो आप इस तरह व्यवहार करते हैं कि आप बहुत बड़े हैं, श्रेष्ठ हैं, बुद्धिमान हैं, ज्ञानवान हैं और सामने वाला व्यक्ति बहुत कम अक्ल है, बहुत आपके नीचे, आपके सामने बहुत तुच्छ है, निचले स्तर का है। अन्य ऑप्शंस अवश्य देखें। शब्द डिम्यूअर का अर्थ है मॉडेस्ट या शाई। यह शब्द आमतौर पे स्त्रियों के लिए ही प्रयोग में लिया जाता है, तो डिम्यूअर हिंदी में हुआ शर्मीली।
शर्मीले स्वभाव वाली अक्सर स्त्रियों के लिए। ऑप्शन बी सबड्यूड का अर्थ है दबा हुआ सा, दुखी, उदास सा या लो स्पिरिट्स में। तो अगर आप लो स्पिरिट्स में हैं, दबे दबे से हैं, थोड़े दुखी से हैं तो सबड्यूड है। अंतिम ऑप्शन है शीपिश। शीपिश का अर्थ है शर्मिंदा या एम्बेरेस्ड। हमारा आंसर होगा सुपीरियर। आगे बढ़ते हुए अगला सवाल, सवाल संख्या पिचानवे आपकी स्क्रीन पर। इस बार निर्देश है select the most appropriate antonym of the question word. प्रश्न शब्द है अबोमिनेबल। अबोमिनेबल का अर्थ है घिनौना या घृणित। सिनोनिम हो सकता है डिस्गस्टिंग, घृणित, घिनौना। हमारा आंसर होगा, हमें विलोम शब्द बताना है इसलिए आंसर होगा ए डिलाइटफुल। डिलाइटफुल का अर्थ है बहुत ही चार्मिंग या प्लेजेंट, रमणीय, आनंदकर, सुखद। अन्य ऑप्शंस अवश्य देखें। ऑप्शंस बी और सी दोनों ही प्रश्न शब्द अबोमिनेबल के सिनोनिम्स हैं, पर हमसे तो एंटोनिम पूछा है, विलोम शब्द, इसलिए आंसर ए होगा। घृणित घिनौने का उत्तर होगा चार्मिंग या रमणीय, आनंदकर। अंतिम ऑप्शन डी का अर्थ आप जानते हैं रंग बिरंगा, कलरफुल। आगे बढ़ते हुए अगला सवाल, सवाल संख्या छियानवे आपकी स्क्रीन पर। अब हमें मिला है एक मुहावरा, मुहावरा या इडियम है डू अ गुड टर्न। इस इडियम का मीनिंग बताना है। डू अ गुड टर्न का अर्थ है उपयोगी सिद्ध होना या कोई किसी व्यक्ति को कोई सेवा, सहायता इस प्रकार देना जिससे उसका लाभ हो, उसके लिए उसकी उपयोगिता हो। उदाहरण के तौर पर अगर मैं कहता हूँ my friend did me a good turn, इसका अर्थ है मेरे मित्र ने मेरी सहायता की, कोई ऐसी सेवा दी जो मेरे लिए काफ़ी उपयोगी थी। आंसर होगा रेंडर अ सर्विस। शब्द रेंडर का अर्थ है देना, कोई सेवा देना। अन्य options make a profit, return a gift, wait for a turn, कोई भी उत्तर होने के करीब नहीं है। आंसर होगा बी। आगे बढ़ते हुए सवाल संख्या सत्तानवे आपकी स्क्रीन पर एक बार फिर से एक इडियम है, मुहावरा है, हमें इसका अर्थ बताना है टू टर्न द कॉर्नर। अगर आप टर्न द कॉर्नर करते हैं <clears throat> तो किसी संकट या कठिनाई वाली स्थिति से उबर जाते हैं। कोई कंपनी बहुत नुकसान में थी, मुश्किल में थी, संकट में थी, अब वो उससे उबर गई है तो हम कहेंगे the company has finally turn the corner. हमारा आंसर होगा to pass the critical stage, संकट वाली स्थिति से उबर जाना, बाहर निकल आना। अन्य कोई ऑप्शन सही होने के निकट नहीं पहुंचता, हमारा आंसर ए ही होगा। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए सवाल संख्या अट्ठानवे आपकी स्क्रीन पर। अब अब की बार हमें पता लगाना है मिस स्पेल्ट वर्ड, वो शब्द जिसकी स्पेलिंग गलत हो। शब्द अफ्लिक्शन की स्पेलिंग में दो एफ होने चाहिए। अफ्लिक्शन का अर्थ है किसी दर्द, या परेशानी का स्रोत, दर्द या परेशानी का स्रोत अथवा कोई बीमारी या रोग, अफ्लिक्शन, डबल एफ होना चाहिए। अन्य ऑप्शंस अवश्य देखें। थ्वॉर्ट का अर्थ है नाकाम बना देना या असफल करना, इसके लिए एक सिनोनिम हो सकता है फॉइल, असफल बनाना, नाकाम करना। सुवेनियर का अर्थ है स्मृति चिन्ह या निशानी। कोई इनाम मिला जो आप स्मृति के रूप में रखते हैं, वो स्मृति चिन्ह सुवेनियर है, मेमेंटो है। अंतिम शब्द पोल्ट्री का अर्थ है तुच्छ या वर्थलेस। अगर कोई चीज पोल्ट्री है तो बहुत तुच्छ किस्म की है, कोई खास उसकी वैल्यू नहीं है। हमारा आंसर बी होगा। आगे बढ़ते हुए फिर से हमें पता लगाना है मिस स्पेल्ड शब्द, हमारा आंसर होना चाहिए ए। फ्रेंटिक शब्द में ये के नहीं होना चाहिए। फ्रेंटिक का अर्थ है उन्मत्त। अगर आप एकदम उन्मत्त हैं, बहुत ज़्यादा बेतहाशा भाग दौड़ कर रहे हैं, किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा बेचैनी से चाह रहे हैं, बहुत कोशिश कर रहे हैं, तो आप उन्मत्त हैं, फ्रेंटिक हैं। जैसे फ्रेंटिकली लुकिंग फॉर समथिंग। अन्य ऑप्शंस देखें। एमिनेंट का अर्थ है प्रख्यात या famous, option B. Option C comparison का अर्थ तुलना है, और अंतिम ऑप्शन एस्टिमेट का अर्थ है अनुमान या अनुमान लगाना, आप जानते हैं। और अब आखिरी प्रश्न, सवाल संख्या 100 आपकी स्क्रीन्स पर। प्रश्न शब्द अंडू का, अंडू का अर्थ है किसी किए हुए कार्य के प्रभाव को शून्यित करना। उदाहरण के तौर पर आप अपने मोबाइल फोन या कंप्यूटर की स्क्रीन पर किसी चीज़ को डिलीट करें तो मिट जाएगी, आप अंडू करेंगे तो वो चीज़ वापस आ जाएगी। तो अंडू है जो किया है उस असर को शून्यित करना, जो किया है उसको न्यूट्रलाइज करना। हमारा आंसर होगा रिटेन। रिटेन का अर्थ है बनाए रखना। अन्य ऑप्शंस अवश्य देखें। अनल का अर्थ है रद्द करना, कैंसिल करना। इफेस का अर्थ है मिटाना, और अंडरमाइन का अर्थ है किसी चीज, प्रयास आदि को कमजोर करना। अगर आप किसी की एफर्ट्स या कोशिशों को अंडरमाइन करते हैं तो उन्हें कमजोर करते हैं। आंसर हमारा सी ही होगा। सो ये था आपका विश्लेषण पेपर 61 का। I hope you learn something from it. अच्छे असर के लिए वीडियो को फिर से देखें, वीडियो में सीखी हुई वोकैबुलरी को नोट करें, उसे याद करें और अपने एग्जाम्पल सेंटेंसेस में प्रयोग करें। Keep learning, keep trying, keep working. All the best. Thank you and bye bye.